ओपार्ती जिसने अमरीका इंगलेंड वरगे मुलकांच औरतां लई खोलेया मर्दा दा स्ट्रिप कलब ओपार्ती जिसने डिजरी नुकार देता चैलेंज अंतर राश्ट्री होया उस दे कलब दा ब्रेंड एक कतल ने किमे वगार देती सारी कहाणी आओ जान देयां बैनर जी कौन सी जिसने खोले आब देशा देविच गोर्यां दी तरती उते मेल स्ट्रिप कलबं पाये सत्विकाल प्रोपंजाब टीवी देख रहे हैं तुसी मैं करन हांडा अक्सर ही जदो परवास दी गाल हुंदी आए ता पार्तियां दा ना दुनिया पार देविच सुची देविच उते ही आउदा है वड़ी गिंती देवच पारती वाकवाक मुलकां चे परवास कर देने अपनाप वेक सर्ज देने वड़ीयां तरक्यां भी हासल कर देने पर की थो नू ओस पारती वारे पता है जिसने वड़ेशां देवच जाके गोर्यां दीतर ती उते औरतां लई जदों फैमिनिजम जोरां ते सीं ओदों मेल स्ट्रिप कलाब मरदां दे स्ट्रिप कलाब खोल दे ते इनाई नहीं दावा कर देता के ओडिजनी वर गे वड़े ब्रैंड नो टकर देगा ते ओस दे स्ट्रिप कलाब वड़ेयां ले एक डिजनी लैंड बननगे विदेशा दे विच वखवख मुलकां चो उसने स्ट्रिप कलाप खोले अंता दी तरक्की हासल कीती पर फेर एक कतल हुंदा है जिस तो बाद सारी कहानी विगड जान दी है कौन सी ओ पार्ती की कहानी है सौमन बैनर जी दी स्टीव बैनर जी दी आओ जान दे हाँ उस पार्ती दी खानी जे सुते होना फिलमावी बन रही हाने सौमन बैनर जी उर्फ स्टीव बैनर जी नू पार देविच कुछ ही लोग जान देने पर वदेश्चा देविच कई सारे बिजनसमेन ओसनू एंटरप्रोनर्शिप दा जा फिर कहलिए मेल स्ट्रिप कलप दा मोरी बन देने पायनीर मन देने स्टीव बैनर जी सौमन बैनर जी दा जनम उन्नी सो च्याली दे विच होया अठक तूबर नू एक प्रिंटर फैमली दे कार बॉंबे दे विच जिस्तो बाद उन्नी सो पैंट दे करीब ओक निटा चला गया जित्थे ओसने एक गैस स्टेशन पाव के एक पट्रॉल पंप ल जदों वियो कोई वड़ी कार वेखदा ता कहिंदा कि एक दिन मैं एक गड़ी चला मांगा उन्नी सो सतर दे विच बैनर जी ने कुछ पैसे एकठे करके लास एंजलेस दे विच एक डाइव बार खुलिया एक तरीके दा छोटा जया आहाता या कलाब खुलिया जिसनों उस दी मिटी दे विच कुष्टी करवाऊना सी फिर उस दे एक नस्दीकी ने उसनों एक सजाद दा पॉल स्लाइडर ना दा एक शक्स 1989 दे विच उसनों सजाद देंदा कि वो अपने कलाब दे विच मेल स्ट्रिपर यानि की मर्दां दी स्ट्रिपिंग दे शो करवाए उना द जुँ और दे विच आर्था दी फैमिनिस्ट मुव्मसंट जोराँ ते सी जदों आर्थां अपनी जिन्दीगी खुल को जी न गुति मेल ओर्द जिन ने अपने मित्तर दा सजा मन देआं मेल स्ट्रिपर्पर्स अपने कलाब दे विच नचावने शुरू करते शोव शुरू होए ते उस दे ब्रैंड दी उस दे कलाब दी चड़त वदी आए देन ही आई शाम ही वत तो वत और ता उस दे कलाब वाल खिचियां पिर एसनू एक नवीन करन देन वासते नमा ना देदेता गया, डैस्टनी टू दे नाते बणया एक छोटा जाय आहाता ये एक छोटा जाय कलाब, ना बदल के चिपन डेल्स कर देता गया चिपन डेल्स दी त्रक्की तो बाद बेनर जी दे सुपने होर भी वटे हो चुके सी उस दा कहना सी के ओ होन हैफनर दे प्ले बोई दे डिजनी नू टकर देना चाओँदा है अन्तर राष्टरी ब्रेंड बनाना चाओदा है इना देना दे विच ही उस दी मुलाकात एक होर शक्स देनाल होई जिसने उस दी कहानी बदल के रख देती 1980 दी शर्वा दे विच उस दी मुलाकात निक डे नौया देनाल होई जो के एक एमी अवार्ड विनिंग डिरेक्टर सी कोरियोग्राफर सी जो के फिल्मा दे विच काम करदा सी अदा कारानों डिरेक्ट करदा सी निर्देशक करदा सी उस दो बाद बैनर जी ने उस दो अपने नाल शामल कीता उस दिनाल हिस्सेदारी दे विच काम करण लगया चिप&डेल्स दे विच जेडे मर्ध स्ट्रेपर्ज शो पेश करदे सी धर्षका वास्ते आरतां वास्ते उना नू होन डिरेक्ट करण लगया उना नो जाए ब्रैंड तो शुरू होया सी होना अंतराश्ट्री हो चुक्या सी सिर्फ यूएस नहीं बलके यूके दे विच्छ ऑस्ट्रेलिया कैनडा दे विच्छ वक्वक थामा ते इस दियां ब्रांचेस खुल गयां ते इस दी तरकी दिन बर दिन वदन लगी पर फिर सारी कहान बदल गई सारा किसा पल्ट गया डी नोया ने चिपन डेल्स तो अपनी हिस्सेदारी कड़ी ते उस ने अपना ब्रैंड शुरू कर दिता चार्ची ते एवी होया के डी नोया ते बैनर जी दे विच्छ कहा सुनी होगी सी बैनर जी किसे होर दी तरकी नूं नहीं जार सकता सी खास करके जदों किसे होर दी तरकी दे नाल ओस दे ब्रैंड नू काटा पेरया होवे ते निकडे नोया ता उस दा पराणा साथी सी उस नूं इंज लगया के नोया ने उस दे नाल तो खा किता जस्तव बाद बैनर जी अपने ब्रैंड नूं लेके होर भी प्रसेशिव ह गया बैनर्जी दा ऊक पुराणा साथी सी रे कोलन जो के कह रुटायड पुल्स अफसर सी थे होन चोटे मोटे कलबाच करता सी ते फ्रहुत्र ती लेके कतल ते मिस्क्रती sto शर्चा ब Arg subscribersli करता कथaltro किसे होगा दा नहीं बलके दे नोया दा जो को देनर्जी में । जो मेल स्ट्रिपर्जन नोदेशन देंदा सीं। बैनर जी ते डी नोयादी फोट एक कतल दे विच बदल गई जदों रे कॉलन ने डी नोयादा उस दे दफ्तर दे विच ही 1987 कतल कर देता पहला ता सिर्फ ए चर्चा लोकां दे विची सी पर बाद दे विच एफबी आई ने वी एस कतल दा नाता बैनर जी दे नाल जोड ही ल बैनर जी ने पहला कतल कबूल ने कीता ते ओ सब कुछ ठुकरांदा रहा उस दे वकील भी लोकां दे विचे ही प्यान दे रहे के उस दे ब्रैंड नो इस कतल दी अफवा दे नाल दोशा दे नाल कोई फरक नहीं पाएगा फिर चिपनडेल्स हूर भी बटा हो गया इस से द बगातार उस दे कारवाई भी हो रही सी ते ओ अपने साथियां दे साथ दे नाल केस लड़दा आ रहा सी पर उस दे साथी भी हौली हौली बैक आउट कर गए ते फिर एफबी आई नो सबूत वजों एक साइनाइड भी मिलेया ओही साइनाइड जिस दे नाल रे कॉलन ने दी नो एदा कतल कीता सी ते फिर बैनर जी ने अपना दोश कबूल कर लिया उस नो बजले दे विच सजा भी होई ते नाल दी नाल चिपन डेल्स ब्रैंड नो सरकारी कर देता गया पापके उस सारा ब्रैंड उस दे जिन्यावी ब्रांच सी उस दी सारी इंकम सरकार को चली गई यूएस गौर्मेंट ने उस दी सारी कमाई जब्त कर लई ते बैनर जी नो जेल दे विच सुट दिता चपियां साला दी सजा यूएस गौर्मेंट वलों सोमन बैनर जी नो सुनाई गई सजा तै जरूर कर दिती गई सी पर उस दा फारी तो और ते एलान होना ही सी के एक दिन पहला ही अक्तूबर 1994 दे विच बैनर जी ने जेल दे विच ही आतम हत्या कर लई पारत दे विच पामें ही कुझ को लोग का नो बैनर जी बारे पता है परपदेशा दे विच वड़े वड़े उद्योग पती ये मंदे ने कि उनना वेलान दे विच मेल स्ट्रिप क अब खोल नाते हो नानू सफल करना ते अंतराश्ट्री ब्रांड बनाना कोई छोटी गाल नहीं सी स्टीव बैनर जी सोमन बैनर जी एक शार्प तिखा बिजनसमेन सी तुसी मी एस पेशकश बारे आपने विचार कमेंट पॉक्स से सांजे करो देखते रहो प्रोपंजाब टीव